ओम शांति। आज 5 जुलाई 2022 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा ने याद दिलाया कि बच्चे जैसे आप जगे हो ऐसे औरों को भी जगाओ। अज्ञान नींद में सो नहीं जाना, बार बार बाबा को भूल नहीं जाना। बाबा को याद करने का सबसे अच्छा टाइम है अमृत वेला। अमृत वेले प्यार से बाबा को याद करते रहो। आत्मा में जैसे कि घृत डलता रहेगा। आत्मा रूपी दीपक को जगाना यही सच्ची दीपमाला है। संगम युग पर बाबा आकर ज्ञान का घृत डालते हैं। बाबा ही रूहानी सर्जन है। बाबा आकर दवाई देते हैं। ऐसी कोई स्थूल रूप में दवाई नहीं, मन मनाभव का मंत्र ही बहुत अच्छी दवाई है। बाबा कहते दिन में तो बहुत कार्य करते हैं, आप कर्म योगी हो। भोजन बनाते भी बाबा को याद करो, याद का चार्ट बढ़ाते जाओ। भले बच्चों को संभालो, कार्य करो, लेकिन बाबा को कभी नहीं भूलना। फिर बाबा ने बहुत सुंदर बात कही कि परम पिता परमात्मा स्वयं पढ़ाते हैं, स्वयं भगवान आपका टीचर है। ये बात कभी भूलना नहीं। माया इतनी सी बात भी भुला देती है। आपको बेहद का वैरागी बनना है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल, बाबा के शब्दों में। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, अमृत वेले उठ बाप की याद का घृत रोज डालो तो आत्मा रूपी ज्योति सदा जगी रहेगी। अमृत वेले उठ बाप की याद का घृत रोज डालो तो आत्मा रूपी ज्योति सदा जगी रहेगी। क्वेश्चन है, कौन सा एक कर्तव्य बच्चों का है, बाप का नहीं? बच्चे कहते, बाबा फलाने संबंधी की बुद्धि का ताला खोलो। बाबा कहते, धंधा मेरा नहीं, ये तुम बच्चों का कर्तव्य है। तुम्हारी बुद्धि का ताला खुला है, तुम औरों का भी ताला खोल स्वर्ग में चलने के लायक बनो। स्वर्ग में चलने के लायक बनाओ, अर्थात सबको मुक्ति, जीवन मुक्ति की राह बताओ। गीत है, जाग सजनिया जाग, नवयुग आया रे। ओम शांति। तुम जगे हुए बच्चे बैठे हो, फिर औरों को जगाना है, अज्ञान नींद से जगाना है। तुम जगे हो सो भी नंबरवार, क्योंकि घड़ी घड़ी भूल जाते हो। जगाने वाला कहते सजनिया भूल ना जाओ, ये याद का घृत है।
मनुष्य मरते हैं तो दीवे में घृत डालते रहते कि दीवा बुझ ना जाए। बाबा कहते बच्चे याद करते रहो। ये याद करने के लिए, घृत डालने के लिए सवेरे का टाइम बहुत अच्छा है। सवेरे याद करेंगे तो वो याद बहुत समय कायम रहेगी। तुम्हारा दीवा बुझा हुआ है, अब याद से अपना दीपक जगाते रहो। तुम्हारा दीवा जगता रहता है, सतयुग से त्रेता तक जगता रहेगा। इसको दीपमाला कहते हैं। रुद्रमाला, दीपमाला बात एक ही है। याद शिव बाबा को ही करना है। तुम असल में रुद्रमाला के मोती तो होना, अर्थात निर्वाण धाम में रहने वाले हो। उसे शिव बाबा का धाम, रुद्र धाम भी कह सकते हैं। बच्चे जानते बाबा के पास हमें जाना है। याद से दीपक जगता जाएगा। ये श्री अर्थात श्रेष्ठ मत मिलती है। गाया हुआ है, श्रीमत मिली थी तो श्रेष्ठ सत्य धर्म की स्थापना हुई थी। अब तुम्हारा बड़ा झुंड है, नंबरवार जितना जागते हैं उतना जगा सकते हैं। दीवे को जगाने के लिए सवेरे उठाना पड़ता है, सवेरे उठना होता है, घृत डालना पड़ता, इसमें कोई तकलीफ नहीं। बाबा को याद करना यही घृत डालते रहना है। आत्मा पावन होती रहती है। आत्मा पहले पतित थी, अर्थात आत्मा की ज्योति बुझी हुई थी। बाबा को याद करने से ज्योति जगती जाएगी, विकर्म विनाश होते रहेंगे, अर्थात पावन बनते जाएंगे। अभी आत्मा पर अज्ञान का परछाया पड़ा हुआ है। बाप ही सबसे बड़ा सर्जन भी है। कोई स्थूल दवाई आदि डालने के लिए नहीं देते, सिर्फ कहते हैं माँ में कम याद करो। इस याद से सब दवाइयाँ आ जाती हैं, याद से तंदुरुस्त बन जाते हैं भविष्य जन्म जन्मांतर के लिए। वो योग बहुत किस्म किस्म के सिखाते, उसमें बहुत पहलवान भी बनते, मेहनत करते हैं। अब तुम महावीर बनते हो। पवित्रता कोई महावीरता कहते हैं, इससे आयु बहुत बड़ी हो जाती। बाप की याद से ताकत मिलती जाती। बाबा समझाते तुम्हें पवित्र दुनिया का मालिक बनना है, तो ये अंतिम जन्म पवित्र बनो। सन्यासी भी पांच विकारों का संन्यास करते हैं, परंतु वो दूर जंगल में चले जाते। यहाँ तुम्हें गृहस्थ व्यवहार में रहते पांच विकारों का संन्यास करना है। जानते हो इस संन्यास से प्राप्ति बहुत भारी है। उनको कुछ भी पता नहीं कि हमें मुक्ति मिलेगी वह क्या होगा। पुनर्जन्म में उनको आना ही है, हमको इस मृत्यु लोक में आना ही नहीं है। तुमको जाना है अमरपुरी में। फर्क हो गया ना। बोले सन्यासी लोग कितने हठयोग करें, फिर भी उनको मृत्यु लोक में रहना ही है। तुम बच्चों को इस मृत्यु लोक से जाना है अमर लोक में, इसलिए मेहनत करनी पड़ती, जिस मेहनत से वो डरते हैं।
समझते हैं ग्रस्त व्यवहार में रह हम योगी नहीं बन सकते, उनको कुछ पता नहीं संन्यास से क्या मिलेगा, कोई एम ऑब्जेक्ट ही नहीं। तुम्हारे पास एम ऑब्जेक्ट है, वो थोड़ा ही कहेंगे हम नई दुनिया में जाएंगे, वे तो मुक्ति धाम में जाएंगे, परंतु उनको पता ही नहीं। तुम राजाई में ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ करते हो, इसमें पुरुषार्थ पूरा करना है, आशीर्वाद व कृपा की बात नहीं। अटेंशन देंगे, पुरुषार्थ पूरा करना है, आशीर्वाद व कृपा की बात नहीं। ऐसे नहीं कि हमारे पति की बुद्धि का ताला खुले, आशीर्वाद करो, क्या हम सबका ताला खोल देंगे? तुम बच्चों की बुद्धि का ताला खुल जाता, फिर भी मेहनत तुम्हें करनी है। बाबा किसका ताला खोलते नहीं। ड्रामा अनुसार जिन बच्चों को शूद्र से ब्राह्मण बनना है उन्हों को आना ही है। जिनका कल्प पहले ताला खुला होगा उनका ही खुलेगा। हाँ, शुभ चिंतक को राय दी जाती, तरस तो पड़ता है ना कि ये भी साहूकार बन जाए, ताला खुले तो स्वर्ग में चले जाएं, ये भी स्वर्ग के मालिक बन जाएं। ये तुम्हारा धंधा है, उनका है हद का संन्यास, तुम्हारा है बेहद का संन्यास। तुम बेहद का राज्य मांगते हो, वह बेहद की मुक्ति मांगते हैं। वह मुक्ति भी ऐसी है जैसे तुम्हारी जीवन मुक्ति है। हमेशा के लिए मुक्ति तो हो नहीं सकती, पुनर्जन्म लेना ही है। बच्चे जानते, पहले जब वहाँ से आते तो पुनर्जन्म फिर भी अच्छा सतो प्रधान मिलता, फिर रजोतमों में आ जाते। तुम सबसे ऊंच बिरादरी के हो। पहले पहले आदि सनातन देवी देवता धर्म की बिरादरी है, फिर अनेक प्रकार के धर्म के स्तंभ निकलते हैं, वह सब पीछे आने वाले हैं। तुम्हारी बुद्धि में सब बातें रहनी चाहिए। हम ब्राह्मण हैं, वह शूद्र हैं। हम शिक्षा पाकर तमो प्रधान से सतो प्रधान हो रहे हैं। कौन बनाते हैं? जो एवर सतो प्रधान है वह कभी रजो तमो में नहीं आते। हमको बना रहे हैं। हर एक को मेहनत करनी है। तुम्हारी मेहनत से ऑटोमेटिकली तुम्हें ऊंच पद मिलता है। हर एक अपनी राजधानी को संभालते हो। तुम्हें मदद देने वाला एक ही बेहद का बाप है। वो सहज युक्ति बताते, इसका नाम है सहज राजयोग, जिससे दैवी स्वराज्य मिलता है। स्वयं अर्थात आत्मा को ही राज्य मिलता। आत्मा कहती हम अभी बैगरी शरीर में हैं, फिर प्रिंस का शरीर मिलेगा। तुम आत्मा यहाँ बैठी हो, जिसके पास जाना है उसको याद करना है। जिसके पास हमें जाना है उनको याद करना है। गुरु लोग मंत्र देते हैं, यहाँ बाबा का मंत्र कोई और देने वाला नहीं, बाप एक ही मंत्र देते, मैं तुम्हारा निराकार बाप हूँ, तुम्हारा टीचर भी हूँ, पतित पावन गुरु भी हूँ। हूँ तो निराकार, ये भी निश्चय चाहिए। हमारा बाप पतित पावन निराकार ज्ञान सागर है।
राजयोग से हमें महाराजा महारानी बनाते हैं, बेहद का वर्षा देते हैं। सौ प्रतिशत संपत्तिवान भव, आयुष्मान भव। देवताओं जितनी आयु कोई की नहीं होती। पुत्रवान भव, तुम्हारा कुल चलता है। जानते हो अविकार हो नहीं सकता। आत्मा को अपनी नॉलेज है। हम अब जाकर बच्चा बनेंगे, फिर जवान हो बूढ़े बनेंगे, फिर दूसरा शरीर लेंगे। वहाँ की रस्म रिवाज, यहाँ की रस्म रिवाज और है। बाप ही समझा सकते हैं। रोज़ कहते हैं बच्चे, जीव आत्माओं, जीव बिगर सुनाएंगे कैसे, ये याद रखना है। हम आत्माओं को परम पिता परमात्मा समझा रहे हैं, परंतु ये बात भी भूल जाते हैं, इतनी सी बात भी भूल जाते हैं। अब तुम प्रैक्टिकल में बैठे हो, जानते हो जन्म जन्मांतर फालतू कथाएं सुनते आए, कितनी गीताएं पुस्तक सुनते आए। अब है संगम युग। संगम युग का अर्थ है पुरानी दुनिया का विनाश, नई दुनिया की स्थापना। इसलिए इसको ऑस्पिशियस कल्याणकारी संगम युग कहते हैं। संगम युग को भूल जाने से अपनी राजधानी को भूल जाते हैं। भले तुम प्रदर्शनी आदि रखते हो, फिर भी कोई की बुद्धि में नहीं बैठता। इतना कहते हैं ईश्वर को पाने की समझानी बहुत अच्छी है। बस यही नहीं समझते कि ईश्वर पढ़ाते हैं। कोई विरले को निश्चय बैठता है। जो कहते हैं बरोबर ठीक है। हम भी समझते हैं पढ़ाने वाला परम पिता परमात्मा है। जैसे भीष्म पितामह आदि ने पिछाड़ी में माना कि परमात्मा इनको पढ़ाते हैं, पिछाड़ी में ज्ञान आएगा। भले प्रदर्शनी में हजारों आते, परंतु ये किसी को समझ में नहीं आता कि तुम्हें निराकार परम पिता परमात्मा पढ़ाते हैं। कहते ये बात हमें समझ में नहीं आती, निराकार कैसे पढ़ाएगा। अच्छा हम आकर समझेंगे, कहकर फिर आएंगे नहीं, ऐसे भी होते। कितना तुम समझाते हो, चलो हम तुम्हें स्वर्ग की बादशाही दें, तो भी मानते नहीं। सैपलिंग लगती है। बाबा समझाते तुम्हें भक्तों को समझाना सहज होगा। तुम सर्वव्यापी कहते हो तो पूजते क्यों हो? ये तो जड़ है, तुम चैतन्य हो, तुम बड़े हो गए ना। समझाना है बेहद का बाप एक ही है, उनकी ही महिमा है। यह मनुष्य सृष्टि का बीज रूप पतित पावन है। दुनिया पतित है, उनको पतित से पावन बनाने वाला एक ही बाप है। जरूर संगम पे आता होगा। अब आए हैं, कहते मुझे याद करो तो तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। गीता में अक्षर हैं, परंतु कृष्ण का नाम लिखने से बुद्धि ठहरती नहीं। जानते हो ये ज्ञान बहुत सहज है, परंतु विघ्न पड़ते हैं। मित्र संबंधियों आदि के सबके विघ्न पड़ते, डालेंगे वो विघ्न। हम इनको इस तरफ खींचते हैं, वो इस तरफ खींचते हैं, बड़ी जंजीरें हैं। बाबा समझाते कैसे हो सकता, शिव बाबा तो ज्ञान सागर सुख सागर है, कुछ तो किया होगा, स्वर्ग स्थापन करने वाला है। सिर्फ कहता हूँ मुझे याद करो, श्री कृष्ण तो कह ना सके। समझाने के लिए बड़ी मेहनत चाहिए, थकना नहीं। बहुतों से मेहनत पहुंचती नहीं, बहाने बहुत लगाते हैं।
बाबा कोई तकलीफ नहीं देते, भले बच्चों को संभालो, भोजन बनाओ, शिव बाबा की याद में रहो। अच्छा दिन में टाइम नहीं मिलता, अमृत वेले याद करो। कहते राम सिमर प्रभात मोरे मन। आत्मा कहती प्रभात में अपने बाप को याद करो। बाप भी यही कहते नींद भी टाइम पे करनी चाहिए, पूरा चार्ट रखना है, सवेरे उठ सकते हो। इस पर एक कहावत है सिंधी में, सवेरे सोना सवेरे उठना, जिसका अर्थ है जल्दी सोना जल्दी उठना। अब तुम अक्लमंद बनते हो, सारा चक्र बुद्धि में है, तुम्हें कोई भी दुख नहीं मिल सकता। कितना तुम शाहों के शाह बन जाते हो, बाबा का बनते हो तो शाहों के शाह बन जाते हो। पैसे की कभी कोई तकलीफ नहीं होती और हेल्दी भी बनते हो। ये सब गुण अब तुम शिव बाबा से पाते हो। बरोबर तुम हेल्दी वेल्दी हैप्पी बनते हो। ये भी जानते हो होली दीपावली आदि ये सब अभी की बातें हैं जो यादगार में आ जाती। तो सवेरे उठकर बाबा को याद करना बहुत अच्छा है। याद को बढ़ाते रहो। बच्चों ने गीत भी सुना, जागो और जगाओ अज्ञान नींद से। गृहस्थ व्यवहार में रहते किसको बाप का परिचय दो, वो फिर लिखें बाबा फलाने द्वारा हम आपको जान गए, अभी तो हम आपके ही होकर रहेंगे, आपसे वर्षा जरूर लेंगे, आपके ही थे। ऐसी चिट्ठी आए तब सर्विस का सबूत मिले। पत्र देख बाबा खुश होंगे। बाकी सिर्फ क्लास से ही होके आना ये तो पुरानी चाल हो गई। जैसे और सत्संगों में नियम हो जाते हैं, सत्संगों में जाते हैं, नियम से जाते हैं, तुम्हें तो एक एक को अच्छी रीति समझाना है। ये बहुत ऊंची पढ़ाई है। ये ज्ञान सागर से कितनी अच्छी नॉलेज मिलती है। मेहनत चाहिए समझाने की। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, पहले पॉइंट है याद का अभ्यास बढ़ाना है। इस यात्रा में कभी थकना व बहाना नहीं देना। याद का पूरा पूरा चार्ट रखना है। भोजन भी शिव बाबा की याद में बनाना व खाना है। बुद्धि से बेहद का संन्यास करना है। इस चीची दुनिया को बुद्धि से त्याग देना है। बाप द्वारा जो मंत्र मिला वो ही सबको देना है। बाबा से जो मंत्र मिला वो देना है। जगे हैं तो औरों को जगाना है। वरदान है हर सेकंड हर कदम श्रीमत पर एक्यूरेट चलने वाले ईमानदार वफादार भव। हर सेकंड हर कदम श्रीमत पर एक्यूरेट चलने वाले ईमानदार वफादार भव। हर कर्म में श्रीमत के इशारे प्रमाण चलने वाली आत्मा को ऑनेस्ट, ईमानदार, वफादार कहा जाता। ब्राह्मण जन्म मिलते ही दिव्य बुद्धि में बाप दादा ने जो श्रीमत भर दी, ऑनेस्ट आत्मा हर सेकंड हर कदम उसी प्रमाण एक्यूरेट चलती है। जैसे साइंस की शक्ति द्वारा कई चीज़ें इशारे से ऑटोमेटिक चलती हैं, चलाना नहीं पड़ता, चाहे लाइट द्वारा चाहे वाइब्रेशन द्वारा स्विच ऑन किया चलता रहता है। ऐसी ऑनेस्ट आत्मा साइलेंस की शक्ति द्वारा सदा और स्वतः ही चलती रहती है। ऑनेस्ट आत्मा साइलेंस की शक्ति से सदा और स्वतः चलती रहती है। स्लोगन है, जहाँ चिंता है वहाँ चैन नहीं हो सकता। जहाँ चिंता है वहाँ चैन नहीं हो सकता। आज हम अभ्यास करेंगे, मैं चिंता से मुक्त बेफिक्र बादशाह हूँ। बाबा ने मुझे अपना बनाते ही चिंता से मुक्त कर दिया, बेफिक्र बादशाह बना दिया। चैन से सोना, चैन से खाना, चैन से हर कार्य करना सिखा दिया। बाबा के स्वरूप पर टिक कर इतनी शक्ति भरे महसूस करें, बाबा ने मुझे हर चिंता से मुक्त किया। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति शांति शांति।